असलाम अलेकूम वेलकम टू कोकिंग वेट जीया नास काव यो जिन्दगी जीयो उमीद करते हूं मेरे भेन भाई साथ खेरियत से होंगे अल्ला दाला उन्हें हस्ता मुस्कुराता अपने घरों में यूही अबाद रखे आमीन सुमामीन जी आज आप देखने में ये ठंडा ठंडा मज़ेदार सा क्या लेकर आई हूं अगर आप लोगोंने जानना है देखना है कि मैंने क्या बनाया है तो चलिए चलते हैं अपने किचन की तरफ और मज़ेदार सा ये ठंडा ठंडा क्या है तो चलिए बनाते हैं मिलके, लेट्स गो तो मज़ेदार मैंगो मस्तानी बनाने के लिए जो हमें चीजे चाहिए मैंगो मस्तानी बनाना है तो हमने मैंगो आइस क्रीम ही लेनी है और यहां मैंने इसके गानिश के लिए है बदाम, पिस्ते, काजू, आम चॉप कर लिए और तूटी-फूटी जो हम उसमें जड़े में डालते हैं तो यह वह है तो यहां हमने यह लिए और हम इसमें ले मैंगो मस्तानी गर्मियों में तो बहुत मज़ेगी लगती है और जिसने मेरा चैनल सब्क्राइब नहीं किया जली से सब्क्राइब कर ले लाइक कर ले और साथ में बेल आइकन का बटन लाजमी दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचे जी इसमें हम डालेंगे अपनी टेस्ट के हसाब से जितनी आप लोगों को पसंद है आप उतनी शुगर डाल सकते हैं तो मुझे जितनी पसंद हैं इसमें और अब जाएगी जी मजे की मैंगो आइस्केम दिसके अंदर अममें तक्रीब हना इसमें चार स्कूब आइस्क्रीम मेरे टाल दूंगी और मुझे जरूर बताएगा फिल बैक देखिए कि आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी है आप जी अब मचला कर लोगी जी तो यहां हमारा मैंगो मस्टानी तयार है तो इसके हम डालेंगे पहले आइस्क्रीम आइस्क्रीम डाल देंगे थोड़ी सी फिर डाल देंगे अपने थोड़े से यहां मैंगो और यहां डाल देंगे अपनी ठूटी-ठूटी अच्छा ड्राइफ फ्रूट आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जितना भी आपको पसंद हो बदाम पिस्ते और गाजु और फिर हम डालेंगे अपना मैंगो शेक यह मैंगो शेक डाल दिया उसके बाद हम डालेंगे इसमें दुबारा आइस्क्रीम है ना मज़ेदार रेसिपी तो जरूर मुझे बताईगा फिल बैक मुझे जरूर दीजेगा कि आप लोगों को मेरी यह रेसिपी कैसी लगी है यहां हम डाल देंगे एक्स्ट्रो किरी और यहां हम डाल देंगे थोड़ी से अपनी नालिश के लिए उपड़ पिस्ते बड़ां ग्रीन जैली यह हो गई है रेडी तो हमारी मैंगो मस्तानी तयार है उमीद करते हूं आप लोगों को पसंद आई होगी तो आप लोग देख सकते हैं कि माशला से इक इस तरह बनी है तो मुझे फील बैक जरूर टेके बताएगा और ठंडी यह चीज़ जरूर यूस करें आप लोग बड़ा मज़ा एगा इंजॉय करें आप लोग तो जब तक आप लोग जरूर यह चीज़ जरूर टेके बताएगा इंज।